हेलो इवर्स आज हम देखते हैं कि पोलार टू रेक्टेंगूलर और रेक्टेंगूलर टू पोलार क्यालसी पर कैसे फाइंड आउट करते हैं यह जानने के लिए, as a example, हमने एक कन्वर्जेन लिया है, polar to rectangular, polar value is 75 और angle is 45 degree, उसका answer है 50.03 प्लस जे 50.03, अभी हम polar to rectangular करेंगे, तो क्यालसी पर क्या आना चाहिए, देखो, क्यालसी पर, यह जो हमें polar to rectangular करने के लिए, rectangular प्रेस करो, हमें rectangular प्रेस करने के लिए, shift rectangular, shift rectangular प्रेस किया, तो क्यालसी पर आएगा, rectangular, और इधर हमें polar की value input करने है, polar की value है, 75 और angle है, 45, इधर लिख, 75, इधर क्वामा देंगे, shift, एक क्वामा आया, और 45, एक ब्राकेट क्लोज करेंगे, equal to दबाएंगे, तो आया, यह देखिए, यहाँ पर answer आया है, x equal to 53.03, और y equal to 53.03, sorry, 53.03, यह देखिए, same answer यही है, अब next example देखेंगे, rectangular to polar, rectangular to polar के लिए हमें example लिए आया है, 3 plus j52, j5.2, और उसका polar answer है, 6, और angle है, 60.01 degree, तो हमें rectangular conversion करना है, rectangular का conversion polar में करना है, इसलिए यहाँ पर screen पर polar आना है चीलिए, screen पर polar देखे, shift और polar, तो screen पर polar आता है, और यहाँ rectangular की value input करने पर थे, rectangular की value है, 3, यहाँ पर plus आता है, लेकिन यहाँ पर हमें comma input करना है, shift, यह comma, और 5.2, bracket close equal to, यह आर आगया, आर आगया 6, 6.00 और आंगल आगया हमें 60.01 degree, 60.01 degree, thank you